JAI HIND दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने सैनिक वेलफेयर यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, जवानों के हित में सुप्रीम कोर्ट का दिल छू लेने वाला बयान, यानी कि जज साहब की क्या टिप्पणी आई, क्या फैसला आया जो आपके दिल को छू गया। यानी कुछ केस ऐसे होते हैं जिन केसों में जज साहब को फैसला सुनाना बड़ा मुश्किल होता है। ऐसा ही एक केस जो आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ। पहले देखिए दोस्तों, आखिर पूरा केस है क्या। दोस्तों, आज मैं एक ऐसे जवान की बात कर रहा हूं जिसको सन 2014 में undesirable soldier करके सेना से बाहर कर दिया गया 10 साल की सर्विस के अंदर अंदर, क्योंकि वो जवान एक्सेस अल्कोहल कंज्यूम करता था, alcoholism था, एडीएस था, alcohol dependency syndrome, जिसकी वजह से undesirable soldier करके उसको सेवा सेना से बाहर कर दिया। उस जवान ने AFT का रास्ता अपनाया, यानी Armed Forces Tribunal। वहाँ पर AFT में सुनवाई हुई केस की और सारे बिंदुओं को ध्यान में रखते हुए जवान को disability pension का आदेश दिया AFT की तरफ से। लेकिन दोस्तों, AFT के डिसीजन को सेना की तरफ से सर्वोच्च न्यायालय सुप्रीम कोर्ट में चुनौती दी गई, जहां पर सेना की तरफ से एएसजी यानी एडिशनल सॉलिसिटर जनरल माधवी दीवान ने केस रखा, बड़े ही प्रोफेशनल तरीके से समझाया और कहा कोई जवान अपनी वजह से जो एक्सेस कंज्यूम करता है अल्कोहल, alcoholism के कारण कोई इंजरी नहीं है, उसको कैसे disability pension के दायरे में लिया जा सकता है, जबकि ये प्रॉब्लम उसके द्वारा खुद अपनी पैदा की गई है। ऐसे जवान को ना तो वेपन के साथ ड्यूटी कराई जा सकती है, ना ही ऐसे जवान को किसी मशीन के साथ कोई जिम्मेदारी दी जा सकती है, ना ही कोई ड्राइविंग का टास्क दिया जा सकता है। तो फिर इस जवान को सेना में रखने का क्या औचित्य है और किस आधार पर ऐसे जवान को disability pension दी जा सकती है। दोस्तों, सारी दलीलें सुनने के बाद जज साहब की पीठ ने बड़े ही सरल स्वभाव से सेना की पैरवी कर रहे ASG additional solicitor general Madhavi Diwan ji से पूछा कि जवान के साथ कुछ तो सहानुभूति होनी चाहिए। जवान ने अपने 10 साल के कार्यकाल में ज़्यादातर जो सेवा दी है वो जे एंड के में दी है, जिसमें जवान ने Siachen Glacier भी काटा है। और जवान के अनुसार एक्सट्रीम वेदर कंडीशन में जवान के आरएमओ यानी रेजिमेंटल मेडिकल ऑफिसर की सलाह से उसने अल्कोहल कंज्यूम करना शुरू किया और उसके अपने बीवी बच्चे भी हैं। हालांकि इसका मतलब ये कतई नहीं है कि जवान को एक्सेस अल्कोहल कंज्यूम करनी चाहिए और हम सेना की बात से असहमत हैं। और जज साहब ने कहा कि जवान के जे एंड के के रिकॉर्ड को देखते हुए जवान डिजर्व करता है एक्सेप्शनल कंसिडरेशन के लिए। आखिर जज भी इंसान होते हैं, हमने जवानों की बॉडीज को कॉफिन में आते हुए देखा है और हाल ही में राजस्थान के अंदर जो बाड़मेर में मिग 21 क्रैश हुए, जिसमें दो पायलट शहीद हो गए, हमने उनके स्पाउस, उनकी फैमिलीज को भी देखा है। और दोस्तों, जज साहब ने कहा कि हम सेना की चिंता को समझ रहे हैं, इस वक्त हमारा मत अलग है, लेकिन अब क्योंकि जवान और उसकी फैमिली disability pension ले रहे हैं और हम यानी जज नहीं चाहते कि उनसे उनकी disability pension छीनी जाए। तो दोस्तों, इस तरह जो सेना की तरफ से undesirable soldier करके घर भेज दिए गए, आज उनको भी disability pension दी, यानी कि supreme courts favours disability pension for ex jawan with alcohol dependency, यानी कि एडीएस के केस में भी जिसको सेना ने undesirable soldier करके बाहर कर दिया, सुप्रीम कोर्ट ने उनका फेवर किया और उनकी disability pension को बरकरार रखने की बात कही। तो दोस्तों, ये थी जानकारी आज की इस वीडियो में। फिर मिलेंगे आपके वेलफेयर से जुड़ी हुई किसी अन्य जानकारी के साथ अगली वीडियो में। तब तक के लिए दोस्तों, JAI HIND, JAI BHARAT.